28 अक्टूबर को इस बार सरद प्रुणिमा है और उसी दिन चंद ग्रहन भी है हम सभी जानते हैं कि चंद ग्रहन हमेशा प्रुणिमासी को पढ़ता है और सुरिग ग्रहन हमेशा अमावश्या को पढ़ता है यह सर्द प्रुणिमा के दिन चंद ग्रहन पिछले अब तक नहीं हुआ है इसका सूतक 28 तारीक को 4 बच के 5 मिनट पर प्रारंब होगा और चंद ग्रहन का परारबंब एक बच के पांच मिनाट रात में होगा जोन्कि चंद ग्रहन के समय सुतक के उपरांध किसी तरह का पूजा पाण नहीं किया जाता है अता शरत्पुणिमा की पूजा रात के दो बच के तैईस मिनिट के बाद की जा सकेगी इसमें ये चंद ग्रहान अश्वनी नश्चत्र में और मेश राश में है अता इसका सबसेदा असर मेश राश में रहेगा मेश राश के लोगों को सबसेदा कस्ठ होगा मिथुन कर्क ब्रिष्टिक धन्यों कुमरास के लिए अग्रहान सुभाय सिंग तुला और मीन राश के लिए मिश्रत्फलदाई है तथा मेश ब्रिष्ट कंद्या और मकर के लिए अश्वाय मैं आपको बताना चाहूंगा कि खगोल्क सास्त्रियों के गडित की अनुसार 18 बर्स 18 दिन में अधिकतम 41 सुरी गहन और 29 चंद गहन पड़ सकते हैं एक बर्ष में बर्षत्तार समभब उसमें अधिकतम 5 सुरी गहन तथा 2 चंद गहन पड़ सकते हैं